नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। कुछ चीज बहुत शानदार है, खासकर बृहस्पति, और बहुत अच्छे परिणाम आपके जीवन में देगा। लेकिन आपके जीवन में जो ये नेगेटिव ऊर्जा है ना, ये आपके जीवन को नर्क बना रही है। सभी चीज़ों पे बात करेंगे और अंत में उपाय देंगे। सबसे पहले मैं एक जरूरी सूचना आप लोगों को देना चाहता हूं। आगामी 29, 30 और 31 जुलाई को, मानी इसी महीने के लास्ट वीक में, मैं आप लोगों के बीच दिल्ली आ रहा हूं। यदि आप दिल्ली में रहते हैं या दिल्ली के आसपास रहते हैं और अपनी हथेली की विवेचना करवाना चाहते हैं तो संपर्क करें eight seven double zero six three double one two eight. ये मेरा WhatsApp नंबर भी है और मेरा जो है कॉलिंग नंबर भी यही है। ये नंबर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिखाई देगा और इस वीडियो के साथ-साथ चलता हुआ भी दिखाई देगा। तो देर ना कीजिएगा, कुछ पूछना हो, हथेली का विश्लेषण करना हो, फोन करें, WhatsApp करें और आपका इंतजार रहेगा। देखिएगा, हथेली में जो ये उंगली है ये पूरी तरह से झुकी हुई है मिडिल फिंगर की तरफ। आपके अंदर बहुत अच्छी धार्मिक भावनाएं हैं, ईश्वर में पूर्ण रूप से विश्वास है और आपका व्यक्तित्व अगर हम कहें, जो ये चिन्ह यहाँ पे अंगूठे में बन रहा है, एक नाजुक हृदय का व्यक्तित्व है, एक दया और करुणा वाला व्यक्तित्व है। बहुत ज़्यादा शानदार इंसान आप हैं। वहीं अगर हम यहाँ पे देखेंगे बृहस्पति की स्थिति, बृहस्पति में दो रेखाएं इस प्रकार से जा रही हैं। ये भी धर्म और अध्यात्म की लकीरें हैं। और धीरे-धीरे अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से निकलकर भी एक रेखा जा रही है जो आपके अंदर की एक लीडरशिप की क्वालिटी को दिखाती है। ये जब यहाँ जा रही है तो अंत में ये एक बॉक्स बन रहा है। आपको अपने क्षेत्र में ऐसी नॉलेज रहने वाली है और क्षेत्र में ऐसी नॉलेज है कि कहीं ना कहीं जो है आप उसकी टीचिंग तक दे सकते हैं। दूसरी बात अगर हम करें, आपका बृहस्पति बड़ा शानदार है, बहुत अच्छा बृहस्पति है, आप श्रेष्ठ व्यक्ति हैं। आप बृहस्पति की वजह से स्वयं उन्नति तो करेंगे ही, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी बन के रहेंगे। स्वाभिमान की भावना बहुत ज़्यादा आपके अंदर रहेगी, नॉलेज हमेशा ही एक शानदार रहेगी और न्यायप्रिय व्यक्तित्व के धनी रहेंगे। सबसे बड़ी बात है, अपनी बातों का निर्वहन करने वाले व्यक्ति हैं आप, परोपकारी हैं, दूसरों की मदद करना बहुत अच्छा मानते हैं आप। और देखा जाए तो धार्मिक भावनाएं भी बड़ी मात्रा में आपके अंदर है। देखिएगा दर्शकों, जब आचार्य बृहस्पति जी जो देवगुरु है, ये हमारी हथेली में इस तरह से पुष्ट हो तो ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होता है, विद्वान जिसको कहते हैं, और आत्मज्ञानी होता है। भविष्य में इस बृहस्पति के कारण अपार मान सम्मान की आपको प्राप्ति होगी। जीवन में बहुत सारा सम्मान आपको मिलेगा, चाहे सड़क का किनारा हो, चाहे महलों की ऊंचाई हो, जबरदस्त आपको सम्मान ये बृहस्पति देंगे, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। और कुछ बृहस्पति से संबंधित क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में आप बहुत बड़ी तरक्की करेंगे, चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे वो इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे वो चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे वो मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वो वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो। एन ऐसे क्षेत्रों में अगर आप काम करने की सोच रहे हैं या काम कर रहे हैं तो ये कार्य आपके लिए सुटेबल रहेंगे, तरक्की देने वाले रहेंगे और खूब कामयाबी आप इनमें पाएंगे। अब थोड़ा सा हथेली की जो वर्तमान पोजीशन है और जो वो एक रियल जो है परिणाम दे रहे हैं उस पे चलते हैं। उससे पहले देखें, आपका अंगूठा बड़ा शानदार है, अच्छा खासा लंबा है। और हस्तरेखा शास्त्र के अनुसार अगर देखें, ऐसा व्यक्ति शिक्षा और प्यार के मामले में बहुत अच्छे होते हैं। ऐसे लोग आत्मविश्वास से भरे होते हैं और खूब तरक्की अपने जीवन काल में करते हैं। तो ये बहुत अच्छा साइन आपकी हथेली में है। यहाँ पे अगर देखें तो सबसे पहले नज़र हमारी पड़ रही है आपकी हथेली में एक बहुत गंदा जाल बनना है, रेखाओं से मकड़ जाला जिसको कहते हैं।
ये ऐसी नेगेटिविटी आपके अंदर है जो आपके जीवन को महत्वहीन बना रही है। देखिएगा, जब हथेली में ये बनता है तो इसे शुभ नहीं माना जाता, बहुत ज़्यादा अशुभ माना जाता है और ये जीवन के महत्व को ही खत्म कर लेता है। सबसे पहला परिणाम ये देता है, आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे असर डालता है। सबसे पहला, कहीं ना कहीं जो है जीवन में उलझन की स्थिति बहुत ज़्यादा आ जाती है, अड़चने बहुत ज़्यादा आ जाती है, जीवन उलझा रहता है, सुलझता नहीं है। व्यक्ति ज़्यादातर कंफ्यूजन में रहता है, दुविधा में रहता है और उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। वो तय नहीं कर पाता है कि किस तरफ जाना चाहिए और वास्तव में करना क्या चाहिए। दूसरा, इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं। जो सहयोग उनकी तरफ से होना चाहिए वो चरम सुख का भोग नहीं मिल पाता है। तीसरा, इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। आप कितना भी कुछ कर लें, आपकी हथेली में पैसा नहीं बचता है, आप सेविंग नहीं कर पाते हैं। पैसा आता जरूर है लेकिन जितना आया उससे ज़्यादा निकल जाता है। ये आपको आर्थिक रूप से बीमार करता है। चौथा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें ये विकार देने की कोशिश करता है। और पांचवा और सबसे तीव्र और सबसे बड़ा प्रभाव इसका आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे पड़ता है। ऐसे में आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था वो सफलता का स्तर माइनस की तरफ जाता है। मानी जीवन की जो अहम चीज है, नींव है, ये पांच चीजें, ये नेगेटिव ऊर्जा उसकी जड़ों को खोखला करती है और व्यक्ति के शानदार जीवन को धड़ाम से उसमें गिरा देती है, उस गड्ढे में, और फिर जीवन के महत्व को हमेशा के लिए खत्म कर लेती है। आप अगर इससे नहीं उभर पाएंगे तो यकीन मानिएगा, आप कितना भी हाथ पैर मारो, कुछ भी करो, आपके कार्यों में हमेशा अड़चने आएंगी। आप अपने कार्यों में कभी नहीं बढ़ पाएंगे।
कितना भी कुछ कर ले, जिनको आप सलाह देंगे वो आपसे चार गुना आगे छलांग लगा लेंगे, जीवन को शानदार रूप में निखार देंगे। लेकिन आपके अंदर अच्छी नॉलेज, अच्छी काबिलियत के होते हुए भी अपने ही व्यक्ति आपको आपकी टांगें खींचेंगे, आपको नीचे गड्ढे की तरफ ले जाएंगे। ये जो नेगेटिव ऊर्जा है ये बहुत ज़्यादा फल आपके जीवन में दे रही है। क्या करना चाहिए देखिएगा, इसको हल्के में नहीं लेंगे। एक जो उपाय दे रहा हूं विधिवत तरीके से करेंगे और लंबा करेंगे। एक मैं वनस्पति स्नान आपको दे रहा हूं, आप हमेशा वनस्पति स्नान कीजिएगा जितने दिन तक रखो लिखूंगा। दूसरा मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं। क्यों दे रहा हूं दिव्य सूर्य क्रिया और वनस्पति स्नान क्यों दे रहा हूं? देखिएगा, वनस्पति स्नान से क्या होगा, जो आपका शरीर पंच महाभूतों से बना हुआ है ना, उन पंच महाभूतों की उससे शुद्धि होगी और कहीं ना कहीं जो है आपके रोम छिद्र खुल जाएंगे और जो नेगेटिव ऊर्जा की हवा उसमें है ना, धीरे धीरे वो बाहर आ जाएगी। ठीक है ना, उसकी छोटी सी प्रक्रिया है, जरूर करेंगे। दूसरा दिव्य सूर्य क्रिया, आपको मालूम है हमारे जो शारीरिक चक्र हैं वो अष्टाचक्र हैं, उनमें से सात जो मेजर चक्राज हैं वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में होने चाहिए होते हैं। तो वो तालमेल में हो तो जीवन बहुत शानदार रहता है, सूर्य की तरह दमकता है, चमकता है और आपकी प्रसिद्धि फैलती है। आपके कार्यों में कभी अड़चने नहीं आती हैं, आप एक ब्रांड बनकर उभरते हैं। तो दिव्य सूर्य क्रिया मैं आपको दे रहा हूं। तीसरा, दिव्य सूर्य क्रिया करने के बाद आपको मैं एक प्राणायाम दे रहा हूं, मेडिटेशन दे रहा हूं, उसको कहते हैं दिव्य योग ध्यान क्रिया। क्यों दे रहा हूं? आपको मालूम है आपके शरीर में किस से बना है, पांच ज्ञान इंद्रियां मौजूद हैं, पांच कर्म इंद्रियां मौजूद हैं, नौ द्वार है इसमें, ब्रह्मरंध्र श्रेष्ठ होता है और पंच महाकोश हैं इसमें। इनको एक बैलेंस स्थिति में रखने के लिए मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं। ये तीन चीजें आपको करनी ही करनी है और इन तीनों चीजों को सकारात्मक रूप में लेने के लिए एक छोटी सी पूजा भी दे रहा हूं मैं, जो नियमित रूप से आपने करनी है। ये तीन क्रियाएं छोटी-छोटी ये प्रैक्टिकली है और एक पूजा जो आप मन से करेंगे, पूजा के समान करेंगे, दे रहा हूं मैं, जरूर करें, आपको जबरदस्त लाभ होगा।
अब यहाँ पे देखिएगा कि ये जो हिस्सा है ये हमेशा कह रहा है आपको पार्टनरशिप में आप काम नहीं करेंगे। अगर आप पार्टनरशिप में काम करते हैं तो पार्टनरशिप में आपको अवसाद की स्थिति आएगी, जीवन में संघर्ष बढ़ेगा, धन हानि होगी, व्यापार में नुकसान होगा। ठीक, तो जो भी करें, चाहे आप व्यापार करें, चाहे आप अपना काम करें, बड़ा सोच समझ कर करें और पार्टनरशिप में ना करें। दूसरा, यहाँ पे देखेंगे आप इन दोनों उंगलियों के बीच यहाँ पे बहुत बड़ा गैप दिखाई दे रहा है। ये आपके जीवन काल के 35 ईयर तक धन के मामले में प्रभाव रखेगा। तीन चीज़ों में एक या दो चीज़ रहेगी, या तो धन के मामले में 35वें वर्ष तक संघर्ष रहेगा, या तो बहुत ज़्यादा खर्चीला स्वभाव रहेगा, या तो धन के महत्व को समझ ही नहीं पाएंगे। लेकिन इन तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ हंड्रेड परसेंट रहेगी। अगर यहाँ पे ये आर पार दिख रहा है, अगर ये अंगूठी निकाल के नहीं दिख रहा है तो इसका परिणाम नहीं मिलेगा, ये तब ठीक है। अब दूसरा, इन दोनों के बीच में देखें तो क्या दिख रहा है, छिद्र दिख रहा है। इसका मतलब है जब जब कुंडली में आपका शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब आपको इसका परिणाम गहरा और लंबा पड़े मिलेगा। कितना मिलेगा ये आपके कर्माज के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक, अब फिलहाल जो आपके कार्यों में बहुत ज़्यादा अड़चने आ रही है, जो आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप सफल नहीं हो पा रहे हैं। यकीन मानिएगा, मैं जो आपको उपाय दे रहा हूँ, अगर आप विधिवत तरीके से कर, करते हैं तो आपको सकारात्मक चीज़ें मिलेंगी। आप चाहे आपका करियर का मामला हो, चाहे आपका धन का मामला हो, इसमें धीरे-धीरे स्थायित्व तो आना शुरू हो जाएगा। बस करिएगा, चिंता मत करिएगा, इन चीज़ों को करिएगा, यकीनन आपका जीवन एक शानदार रूप में, एक ऐश्वर्य वाला रूप में उभर के आएगा। यहाँ पे अगर हम देखें, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है और सूर्य की उंगली की तरफ। एक चीज रहेगी जीवन में, हमेशा रहेगी, बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी बहुत ज़्यादा आपको करना पड़ेगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरह से दिखाई दे रही है, मिडिल फिंगर की तरफ झुक रही है।
यश पाने की इच्छा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, उसका फैलाव हो जाए, उसकी इच्छा भी बहुत ज़्यादा रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो दोनों उंगलियां बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख है। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और जीवन का जो मात्र लक्ष्य है यही दिखाई दे रहा है। अगर हम अभी की बात करें तो सबसे छोटी उंगली झुक रही है इस तरफ, निश्चित तौर पे धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी और इसका आगे चलकर बहुत अच्छा लाभ भी होने वाला है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में भारी कमी दिखाई दे रही है। और आपके व्यक्तित्व को जिस प्रकार से निखर के आना चाहिए था, उभर के आना चाहिए था, वो दबा दबा सा व्यक्तित्व देता हुआ दिखाई दे रहा है। जहां तक हो सके नाखून बढ़ाने की कोशिश करें, यकीनन आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व बना रहेगा। यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार से ये आपकी हृदय रेखा है जो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में देख रही है। आप बहुत ज़्यादा भावुक हैं, बहुत ज़्यादा दयालु हैं। कोई आपके लिए कितना भी बुरा कर ले, लेकिन आप एक बार तो सोच लेंगे, लेकिन कर नहीं सकते हैं, उसका भला ही करेंगे और मोह माया में बहुत ज़्यादा फंसते भी नहीं हैं। लेकिन आगे चलकर दोनों ग्रहों का इसमें प्रभाव आ रहा है। कुछ ही समय बाद आप देखेंगे, आप तीस की उम्र जब पार करेंगे उसके बाद देखना कि कहीं ना कहीं जो है आपकी महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। आपकी सोच हमेशा बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने की रहेगी, आपकी इच्छा भी टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए एन केन प्रकारेण जो भी हो सकता है आप उसको भी करेंगे। एक रेखा यहाँ से आ रही है, दाम्पत्य जीवन का ध्यान रखिएगा। ये कहीं ना कहीं जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, समय बढ़ेगा, दाम्पत्य जीवन में हल्की फुल्की समस्याएं पैदा कर सकता है, इसका ध्यान रखें। यहाँ पे अगर हम देखेंगे जीवन काल के अगर हम 38 से 40 के मध्य देखें तो आपको बड़ा लाभ होता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन नेगेटिव ऊर्जा के कारण वो लाभ दबता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। तो इस लाभ को जो है दबने से बचाइए। वैसे देखेंगे यहाँ पे तो अड़तीसवें वर्ष से आपके जीवन में चाहे करियर का मामला है चाहे धन का मामला है, ज़बरदस्त रूप ले रहा है, ठीक है ना। और ज़्यादातर जो है अगर हम यहाँ पे बात करें इस तरह से ये रेखा जो जा रही है और ये रेखाएं जो जा रही हैं, ये भी कहीं ना कहीं आपको जीवन में शानदार चीज़ें देंगी। लेकिन अभी आपकी रेखाएं न तो ग्रोथ में है न पूरी हैं, ऊपर से नेगेटिव ऊर्जा है, ठीक है ना। तो चीज़ें व्यस्त हैं, न तो आपको अपना करियर का समझ आ रहा है, न धन का समझ आ रहा है, न आप डिसीजन सही से ले रहे हैं। और उसका कारण है आपकी हथेली में ये बना हुआ नेगेटिव ऊर्जा। तो इसको ठीक करें। यहाँ पे मस्तिष्क रेखा देखें तो क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है आपके जीवन में, इसका आपको लाभ होगा और अच्छी यात्राओं का लाभ भी दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखें जीवन रेखा धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, इसका लाभ अच्छा होगा। यहाँ अगर हम देखते हैं तो इस तरह से आपकी जो है कुछ रेखाएं गुजर रही हैं और ये आपकी व्यापार की रेखा है, अच्छी आयु को दिखा रही है, जीवन में सफलता निश्चित रूप से मिलने वाली है, इसको दिखा रही है। और आगे चलकर व्यवसाय में विशेष प्रकार की तरक्की है, इसको भी दिखा रही है। और बोलने के ढंग के कारण भी जीवन में धन कमाएंगे, इसको भी दिखा रही है। लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम का आप ध्यान रखें, एक मछली भी बन रही है। ये मछली कह रही है कि जीवन में बहुत अच्छी क्रिएटिविटी आएगी और यात्राओं का जबरदस्त लाभ होगा। चीजें बेहतरीन हैं, आप उपाय जरूर करें। शुक्र का पर्वत अगर हम देखते हैं, शानदार रूप में उभरा हुआ है, लेकिन शुक्र में बहुत सारा जाल बना हुआ है और ये स्त्री कारक ग्रह है, ऐश्वर्य का मालिक है। जब ये दूषित होता है तो व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी सुख नहीं मिलता है। बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति को ये जन्म देता है। तो इन चीज़ों से उभरने के लिए आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया, वनस्पति स्नान और छोटी सी पूजा जरूर करनी है। निम्न मंगल, मंगल की जो स्थिति है ठीक है, लेकिन इसमें नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव पड़ रहा है, तो ये जीवन में कंफ्यूजन दे रहा है, उलझन दे रहा है और डिसीजन लेने की ताकत को छीन कर रहा है। सही से समझ नहीं आ रहा है करना क्या चाहिए और किस तरफ जाना चाहिए। ऊपरी मंगल कहीं ना कहीं आपका साथ इस टाइम बहुत बेहतरीन दे रहा है, जिसके कारण पराक्रम बना हुआ है, परिस्थितियों से भाग नहीं रहे हैं, डट कर मुकाबला कर रहे हैं।
और आगे चलकर ये एनर्जेटिक स्वभाव रखेगा, जिसके कारण जो है जो भी आपसे मिलेगा वो कंफर्टेबल फील करेगा। आपका बृहस्पति शानदार है। अगर कोई ग्रह आपको बहुत अच्छा परिणाम दे रहा है वो आपका बृहस्पति है, आपका गुरु है। इसी के कारण जीवन में जो प्रतिष्ठा है आपकी, जो धन है आपके पास, जीवन में जो एक शानदार चीजें हैं, वो इसी के कारण है। शनि की स्थिति देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा उभर गया है। ये बेवजह की चिंताएं, बेवजह की समस्याएं, बेवजह की अड़चनें आपके जीवन में दे रहा है। तनाव की स्थिति, अवसाद की स्थिति, कन्फ्यूजन की स्थिति देता हुआ शनि दिखाई दे रहा है। और कई बार लग रहा है आपको, यार मुझे जीवन में धोखा मिल रहे हैं या मैं धोखा खा रहा हूं, और सुबह उठने में कहीं ना कहीं ये आलस्य देता हुआ दिखाई दे रहा है। सूर्य की स्थिति देखें, सूर्य में कटकटाव की स्थिति बहुत ज़्यादा है और सूर्य में एक गहरा गड्ढा भी है। बनते बनते काम बिगड़ जाना, किसी भी काम में कोई सफलता की प्राप्ति ना होना, कोई प्रसिद्धि ना मिलना, कोई यश ना मिलना, और सबसे बड़ी बात धन के मामले में कमजोर करना। दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, जरूर करें। छोटा काम भी करेंगे, नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। बुध में खड़ी रेखाएं ये अपने आप को बताती हैं कि व्यक्ति का बुढ़ापा ऐसा रहेगा कि अपने हाथ का पैसा व्यक्ति के पास रहेगा। व्यक्ति की जो व्यापारिक समझ है वो बड़ी शानदार है। कम्युनिकेशन स्किल्स जब उभरेंगी तो व्यक्ति बड़ी चीजें अपने जीवन काल में करेगा। चंद्रमा अनबैलेंस है, जिसके कारण आपका मन गड़बड़ रहता है। मानसिक परेशानी ये कई बार देता है, कई बार बहुत ज़्यादा भावुकता देता है या इमोशनली थोड़ा परेशान करता है। कई बार मन अच्छा नहीं रहता है, मन व्याकुल हो जाता है, मन भटक जाता है, मन दुविधा में फंस जाता है, अच्छा नहीं रहता, खराब सा हो जाता है। और डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखिएगा, पेट की दिक्कतें आ सकती हैं। ऐसे माँ का जो सुख वास्तव में मिलना चाहिए उसमें ये कमी देता है। और कभी-कभी अवसाद की स्थिति ऐसी देता है कि नींद आने में दिक्कतें आती हैं। ये वाला भाग बहुत अच्छा है, इसका लाभ मिलेगा। कुल मिला के बात करें, आपकी हथेली में और चीज़ें बहुत अच्छी हैं, इनका लाभ भी होगा आपको। लेकिन जब तक इस बहुत बड़ी कमी को, नेगेटिव ऊर्जा को आपने पूरा नहीं किया, ठीक नहीं किया, तब तक जीवन में कुछ भी शानदार चीज़ों का उभरना नामुमकिन है।
तो देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ। विधिवत तरीके से करेंगे, निश्चित ही आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।